हे गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे कॉइन के बारे में बताने वाला हूं, वो कब पलक झपकते ही फरार हो जाएगा आपको पता ही नहीं चलेगा। उसमें ज़बरदस्त पोटेंशियल है, लेकिन उसके बारे में बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूं कि आप केवल उसका नाम सुन के ही मत चले जाएगा, क्योंकि अगर आप उसका नाम सुन के चले जाएंगे और ट्रेड करने लग जाएंगे तो आपको लॉस भी लग सकता है। इसलिए जो मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊँगा उनको आपको जानना चाहिए, और मैं कोई आपको बोर नहीं करूंगा, बहुत छोटा सा वीडियो होगा और कट टू कट पॉइंट पे होगा, इसलिए प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखना और वीडियो को लाइक कर दीजिए। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो उसको भी ज्वाइन कर लीजिए, उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अपने पचास हज़ार सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं। तो बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको जिस कॉइन के बारे में बताने वाला हूं उसका नाम है XRP। अब आप ये मत बोलना कि वो पंप हो गया तो आपने वीडियो बना दिया, ऐसा कुछ नहीं है। मैंने इसके बारे में आपको ऑलरेडी पहले बताया था जब इसकी प्राइस नीचे थी, लेकिन कोई नहीं, इस पॉइंट को साइड में रखते हैं। अब ये बात करते हैं कि XRP क्यों आगे जा सकता है और अभी जो रिसेंट में इसकी प्राइस इंक्रीज हुई है वो किस वजह से हुई है। इन पॉइंट पे बात करूंगा, आपको सब कुछ पता चलेगा कि इसकी प्राइस खतरनाक ऊपर क्यों जा सकती है। ठीक है, तो सबसे पहला पॉइंट, अभी आपने जो रिसेंट में इसकी प्राइस में इंक्रीजमेंट देखा है वो क्यों हुआ है, उसका मेन रीज़न ये है कि रिपल ने जापान में क्या किया है, on demand liquidity service launch की है। तो ये क्या है, इसकी वजह से क्यों यहाँ पे इतना इंपैक्ट देखने को मिला है, मैं आपको सिंपल वर्ड्स में समझा देता हूँ। दरअसल क्या है, जापान में ना फिलीपींस के लोग रहते हैं, वो हर साल अपने होम कंट्री है फिलीपींस, वहाँ दो बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा पैसे भेजते हैं। लेकिन वो जापान से फिलीपींस में पैसे भेजते हैं तो जापान बहुत ज़्यादा रेमिटेंस का चार्ज लेता है। वो नहीं लगता है कि कंट्री टू कंट्री करेंसी भेजने का एक्सचेंज होते हैं वो चार्ज तो बहुत ज़्यादा लेता है। जो अदर कंट्रीज़ हैं उनसे तो बहुत ज़्यादा हाई लेता है जापान। लेकिन रिपल ने ये सर्विस लॉन्च की है तो उससे क्या होगा, XRP भी अच्छा इंपैक्ट पड़ेगा और यहाँ जो फिलीपींस के लोग थे जो जापान में रहते हैं उनको भी अच्छी सर्विस मिलेगी। वो क्या करेंगे, XRP के थ्रू अपने फंड्स को भेज सकते हैं और वो भी फास्ट ट्रांजेक्शन और बहुत कम कॉस्ट पे, बहुत चीप प्राइस पे। वहाँ पे जो फिलीपींस के लोग रहते हैं वो उसको ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करेंगे, इससे XRP की प्राइस भी इंक्रीज होगी। तो बहुत अच्छी बात है। और यही नहीं, इससे XRP की अडॉप्शन भी इंक्रीज होगी। XRP इस तरीके की सर्विस प्रोवाइड कराता जाएगा तो यहाँ पे XRP की प्राइस भी धीरे धीरे इंक्रीज होती जाएगी। अब दूसरे पॉइंट की बात करते हैं कि अब XRP की प्राइस अच्छी खासी ऊपर क्यों जा सकती है और XRP की प्राइस पलक झपकते फरार क्यों हो सकती है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि अभी यहाँ पे आपको पता ही होगा XRP का SEC के साथ लॉसूट चल रहा है, अभी उसका कोई डिसीजन नहीं है, लेकिन यहाँ पे एक दो महीने के अंदर उसका सेटलमेंट हो जाता है और जो डिसीजन होता है वो रिपल के फेवर में होता है। तो यहाँ पे XRP की प्राइस बहुत खतरनाक तरीके से बढ़ेगी। वो क्यों? क्योंकि अभी ये देखो छोटे से अपडेट में इतनी अच्छा खासा इंपैक्ट देखने को मिला है, यानी कि जहाँ पे वो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं कर पा रहा था उनको भी उसने ब्रेक कर दिया है। ये अच्छा इंपैक्ट है। तो इससे आप गेस कर सकते हो इतने छोटे से अपडेट से इतना हो गया, तो यहाँ पे अगर रिपल के फेवर में डिसीजन आ गया तो इसकी प्राइस कितनी खतरनाक लेवल से जाएगी, आप देखते रह जाओगे।
और यहाँ पे इसके साल के एंड तक के जाने की बात करें तो दस डॉलर तक भी प्राइस आ सकती है अगर सब कुछ इसके फेवर में रहा तो। लेकिन यहाँ पे आप रिस्क मैनेजमेंट के साथ चलना, यूनिक कि आप अपना पूरा पोर्टफोलियो लगा रहे हो, और ये भी बात ध्यान रखना। और एक और बात, स्टॉप लॉस मस्त से मस्त, पता नहीं क्या हुआ आगे, किसने क्या देखा है, इसलिए स्टॉप लॉस मस्त से मस्त जरूर से लगा के रखना। तो मैंने आपको सब कुछ बता दिया है, यहाँ पे अभी रिसेंट में प्राइस क्यों इंक्रीज हुई है, आगे क्यों जा सकती है, और यहाँ पे खतरनाक इजाफा देखने को मिल सकता है इसकी प्राइसेस में, सब कुछ मैंने क्लियर कर दिया है। तो XRP के साथ अभी करंटली क्या हो रहा है तो उसके बारे में भी देख लेते हैं। यहाँ आप चार्ट में देख सकते हैं XRP में अच्छी खासी रैली आई है। यहाँ पे जो 50 मूविंग एवरेज था इसके ऊपर अपन क्लोज कर चुके हैं, प्राइस में अच्छा खासा पंप देखने को मिला था आपको कल, ठीक है। लेकिन जब भी प्राइस अच्छी खासी ऊपर जाती है तो फिर आपको थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट भी देखने को मिलता है। एज यूजुअल यहाँ पे भी देख सकते हैं रेड कैंडल बन रही है। लेकिन अगर XRP में इसी तरीके से वॉल्यूम रहती है तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट टारगेट, पहले तो ये 200 मूविंग एवरेज है वहाँ पे मिलेगा 0.77 सेंट। फिर यहाँ पे इसका एक मेजर रेजिस्टेंस है जो 0.78, ये दोनों पास पास में ही है। यहाँ से अगर XRP निकल गया तो आपको नेक्स्ट टारगेट यहाँ मिलेगा 100 मूविंग एवरेज जो है 0.94 सेंट, फिर आगे वन डॉलर, फिर आगे फर्दर आगे जा सकता है। तो करंटली प्राइस के साथ ऐसा हो रहा है, और अगर इसी तरीके से अच्छा मोमेंटम रहा XRP में तो ये नेक्स्ट टारगेट अपने ऑल टाइम हाई तक भी जा सकता है। तो दोस्तों मैंने XRP को लेकर सब कुछ बता दिया है, लेकिन अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो में अगर आपको जरा सा भी नॉलेज मिला हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और आगे भी आपको इसी तरीके से अच्छे अच्छे वीडियो मिलते रहेंगे।